गुड मॉर्निंग एवरीवन, आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है Kalyani IAS Academy के इस प्लेटफॉर्म पर। चलो करते हैं क्लास स्टार्ट, है ना। Pipe and cistern हमारा टॉपिक है, पाइप और टंकी, है ना। तो चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, बिल्कुल time and work जैसा ही टॉपिक है, ज़्यादा चेंजेस कुछ भी नहीं है, बिल्कुल सेम है, है ना। चलिए देखिए, एक क्वेश्चन करते हैं, उसे मैं सिखाता हूँ आप लोगों को क्या है एग्जैक्टली, है ना। चलिए देखिए सभी लोग ध्यान से। हाँ, दो नल ए और बी किसी टंकी को 24 और 12 मिनट में भर सकते हैं, ठीक है। दो नल ए और बी किसी टंकी को 24 और 12 मिनट में भर सकते हैं। दो नल ए और बी किसी टंकी को 24 मिनट और 12 मिनट में भर सकते हैं, ठीक है, है ना। अब 24 और 12 का एलसीएम क्या आएगा? 24 ही आएगा। तो 24 एकम 24 और 12 दूनी 24, है ना, ठीक है। 24 एकम 24 और 12 दूनी 24, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है ना, time and work में जैसे वर्क बनाते थे ना, यहाँ, यहाँ भी वर्क ही होगा, ठीक है, लेकिन वर्क क्या होगा, टैंक की कैपेसिटी। मतलब माना कि हमने टैंक 24 लीटर का है, कितने ही लीटर का मान सकते हैं आप, ठीक है। तो 24 और 12 का एलसीएम क्या आया, 24। तो 24 एकम 24, 12 दूनी 24, क्लियर। अब देखो, दोनों नलों को एक साथ खोला जाए तो कितनी देर बाद नल ए को बंद किया जाए कि पूरा टैंक 10 मिनट में भर जाए। अब देखो इस टैंक को भरवाना कैसे है, याद है ऐसे क्वेश्चन हमने time and work में किए, दोनों एक साथ मिलकर काम करना चालू करते हैं। वैसे यहाँ दोनों पाइप मिलकर एक साथ टैंक भरना चालू कर रहे हैं। दोनों नलों को एक साथ खोला जाए, दोनों को एक साथ खोला जाए, ए और बी दोनों को एक साथ खोला जाए, फिर कितने समय बाद ए को बंद किया जाए, कितने समय बाद ए को बंद किया जाए, तो ए को बंद किया जाए मतलब बाद में फिर भी अकेला भरेगा। पूरा टैंक 10 मिनट में भर जाए, पूरा टैंक कितने टाइम में भर जाए, 10 मिनट में पूरा टैंक भर जाए। क्लियर इतनी बात है ना कि 10 मिनट में पूरा टैंक भर जाए, क्लियर, ठीक है। अब देखिए यहां से, चलो याद आया आपको, पिछली क्लासेस याद आई time and work की, ऐसे ही क्वेश्चन हमने किए थे ना कि दोनों मिलकर काम करना चालू करते हैं, कितने समय बाद ए काम करना बंद कर दे ताकि पूरा काम 10 मिनट में हो जाए। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, कौन है जो पूरे 10 मिनट काम किया, बताइए। बी ने पूरे 10 मिनट काम किया था क्या? अच्छा, फॉर्मूला तो आपको पता है ना, फॉर्मूला क्या है हमारा। Please time and work topic पहले देखें आप जाकर, जो भी रैंडमली इस टॉपिक पर आए, बाकी समझ में सब आएगा, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन फिर भी बहुत फर्क पड़ने वाला है, ठीक है। चलिए तो पहले हम बी से पूछ लेते हैं, भैया बी तूने कितना काम किया है ना, तो काम, तो बी का काम, वर्क ऑफ बी, तो efficiency of B into time of B, clear. तो चलिए बी की एफिशिएंसी कितनी है, 2, और टाइम ऑफ बी कितना है? दस, ठीक है। तो बताइए बीस लीटर आएगा क्या? ट्वेंटी लीटर, यानी कि चौबीस में से बीस लीटर तो काम बी ने किया, तो बताइए ए ने कितना किया होगा? चार लीटर किया होगा क्या? तो चलो ए का काम, तो ए ने यहाँ से यहाँ तक में ए ने काम किया, ठीक है। कितना काम किया? चार लीटर, है ना। यहाँ से यहाँ तक में ए ने काम किया और कितना काम किया है? चार लीटर, क्लियर, ठीक है। तो इस बहाने ए का टाइम निकाल लेते हैं, समय बराबर कार्य बटे क्षमता, तो वर्क भी ए का, एफिशिएंसी भी ए की। चलो तो इस बहाने ए ने यहाँ से यहाँ तक काम किया, तो समय, समय निकालना यहाँ से यहाँ तक कितने समय बाद ए को बंद करें, तो ए का समय, तो समय बराबर कार्य बटे क्षमता, वर्क अपॉन एफिशिएंसी। चलिए वर्क ऑफ ए कितना है? फोर लीटर्स, क्लियर, ठीक है। Work of A is four litres and efficiency of A, A की एफिशिएंसी कितनी है? वन लीटर, तो फोर बाई वन कितना आएगा? फोर। क्लियर है क्या इतनी बात है ना? तो कितने मिनट्स आएंगे ये? These are four minutes. Clear इतनी बात है ना? चार मिनट, तो चार मिनट यहां पर ए ने काम किया, मतलब कितनी देर बाद ए को बंद किया जाए तो चार मिनट आएगा क्या ए का टाइम, है ना? तो time of A is four minutes. Clear, ठीक है। इस प्रकार से हम इसको कर सकते हैं। और भी तरीके इसको करने के, जैसे पूरे दस मिनट तीनों काम करवा दो तीस लीटर हो जाएगा, तो चौबीस तीस छः, छः लीटर किसने एक्स्ट्रा किया? ए ने, यानी कि ये दस में से छः मिनट तो ये चार मिनट। ऐसे भी शॉर्टकट तरीके भी है, लेकिन ठीक है ये भी शॉर्ट ही उतना लेंदी नहीं है यार, ठीक है। चलो नेक्स्ट पर चलते हैं, अगला सवाल है ना, क्वेश्चन नंबर टू पर आते हैं, ठीक है। दो नल ए तथा बी किसी टंकी को सोलह और चौबीस मिनट में भर सकते हैं ना। दो नल ए तथा बी किसी टंकी को सोलह और चौबीस मिनट में भर सकते हैं, ठीक है, है ना। तो सोलह चौबीस का एलसीएम क्या है? अड़तालीस, तो सोलह तिया अड़तालीस और चौबीस दूनी अड़तालीस, क्लियर, ठीक है ना। दोनों नलों को एक साथ खोला जाता है परंतु टंकी भरने के चार मिनट पहले, चलो देखो दोनों को एक साथ खोला जाता है, टंकी भरने से चार मिनट पहले बी को बंद कर दिया गया, ठीक है। दोनों को एक साथ खोला गया, तो अड़तालीस लीटर के टैंक को कैसे भरवाया? दोनों को एक साथ खोला गया है ना, दोनों को एक साथ खोला गया, ठीक है, है ना, दोनों को एक साथ खोला गया, ठीक है, परंतु टंकी भरने से चार मिनट पहले बी को बंद कर दिया। टंकी भरने से चार मिनट पहले किसको बंद कर दिया? बी को। टंकी भरने से चार मिनट पहले बी को बंद कर दिया, ठीक है। बी को बंद कर दिया तो लास्ट में ए अकेला बचा होगा क्या, बताइए, ठीक है। जहां समय दिखे वहां पर हमें अटैक करना है, ठीक है। समय कहां दिख रहा है? यहां पे दिख रहा है आपको, क्या दिख रहा है यहां पे कि ए ने चार मिनट काम किया, इतना दिख रहा है क्या सभी को यहां पर, है ना?
कि भैया ए ने कितने मिनट काम किया, चार मिनट, क्लियर। तो चलो ए से चार मिनट काम करवा लो, कितना काम किया, तो ए ने कितना काम किया यहाँ पर, ये इधर का ए नहीं लेना, सिर्फ इत, इतना है, जहाँ का टाइम पता है बस वहाँ पे काम करो सरलता से, सरलता से जो दिखे बस वहाँ कर्म करना चालू कर दो, इतनी सरल सी बात है, है ना। अब यहाँ तो कुछ कर नहीं पाएंगे ना, टाइम ही नहीं पता कितने टाइम तक काम करवाएंगे, तो इसका पता है चार मिनट करवा लो, इससे काम है ना। तो efficiency of A into time of A, तो समय कितना है चार मिनट, और ए की एफिशिएंसी कितनी है तीन, तो बताइए बारह लीटर आएगा क्या ये, तो बारह लीटर हो गया, टोटल अड़तालीस लीटर काम है, तो अड़तालीस में से बारह लीटर हो गया, तो यहाँ कितना बचा छत्तीस लीटर, क्लियर। तो चलो ए प्लस बी ने कितने समय यहाँ पे काम किया, तो समय मतलब ए प्लस बी ने कितने समय काम किया, तो समय बराबर कार्य बटे क्षमता। तो बताइए काम कितना यहाँ का छत्तीस, और ए और बी दोनों मिला के कर रहे हैं, तो दोनों की मिला के क्षमता कितनी है तीन और दो पाँच, तो बताइए छत्तीस बटा पाँच आएगा, ये वाला समय है ना, ये वाला समय छत्तीस बटा पाँच, ठीक है। तो इसको सॉल्व करेंगे तो सात सही एक बटा पाँच मिनट्स आएगा ये वाला टाइम। अच्छा तो क्या निकालना है हमें, टंकी को भरने में कितना समय लगेगा, तो सात से एक बटा पाँच ये और चार मिनट ये, तो सात से एक बटा पाँच प्लस चार है ना, तो देखिए सात से एक बटा पाँच प्लस चार, सात से एक बटा पाँच प्लस चार, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे इसको जोड़ेंगे तो ग्यारह से एक बटा पाँच आएगा क्या, तो आंसर आएगा ग्यारह से एक बटा पाँच, ये वाला आया क्या समझ में सभी को क्लियर हुआ है कैसे किया हमने, है ना, ठीक है। चलो नेक्स्ट वाले पर चलते, आगे चलते हैं ना अगले सवाल पर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री, दो नल ए और बी किसी टंकी को चौदह और इक्कीस मिनट में भर सकते हैं, दोनों नल को एक साथ खोला जाता है, परंतु टंकी भरने से चार मिनट पहले बी को बंद कर दिया गया, ठीक है। अरे ये तो वैसा ही पिछले ऐसा ही क्वेश्चन है यार, टंकी को भरने में लगा समय कितना है, करोगे सेल्फ करोगे इसको, सेल्फ करना बिल्कुल पिछले ऐसा सवाल है। देखो क्वेश्चन नंबर टू भी तो यही था, बस न्यूमेरिकल वैल्यू चेंज है। टंकी भरने से चार मिनट पहले बंद कर दिया, देखो इसमें भी तो चार मिनट पहले बंद कर दिया, तो सेम सवाल है, बस नंबर चेंज है, आप सेल्फ करना है ना। क्वेश्चन नंबर फोर पर आते हैं। दोनों ले तथा भी एक टंकी को क्रमशः दस तथा बारह घंटे में भर सकते हैं, दोनों लोगों को दस बजे सुबह खोल दिया जाए तो ठीक चार बजे शाम को टंकी, ठीक है। चलो देखो पहले हम दो नल ए और बी कितने टाइम में भरते हैं, दस और बारह घंटे में, है ना। तो दो नल ए और बी दस घंटे और बारह घंटे में भरते हैं, क्लियर। तो चलो दस और बारह का एलसीएम क्या है, साठ, यानी कि दस छंग साठ और बारह पंजे साठ, क्लियर, ठीक है, है ना। तो अब देखिए यहाँ से क्या है कहानी, सुनिए, है ना। दोनों नलों को सुबह दस बजे खोला जाता है, दोनों नलों को सुबह दस बजे खोला जाता है, क्लियर, ठीक है, है ना।
ठीक चार बजे टंकी को भरने का टारगेट दे दिया सवाल ने, शाम चार बजे यानी कि फोर पी एम। सुबह दस ए एम पे दोनों को खोला गया और शाम चार पी एम पे दोनों को क्या कर दिया, बंद कर दिया। क्लियर, ठीक है ना। ए को कितने बजे बंद कर देना चाहिए, ठीक है ना। तो अब दोनों नलों को सुबह दस बजे खोला गया, यानी कि सुबह दस बजे दोनों को खोला, ठीक है। क्या बोला बीच में, ठीक चार बजे भर जाने के लिए ए को कितने बजे बंद करना चाहिए, मतलब ए को कहीं बीच में बंद करना है, ऐसा कहना है क्वेश्चन का। तो ए बंद होगा तो लास्ट में कौन काम करेगा, अकेला बी करेगा। आती है क्या इतनी बात समझ में सभी को, है ना। चलो अब देखो यहाँ पर कहानी क्या है, सुनिए सभी लोग, है ना, ठीक है। सुबह दस बजे खोला और शाम चार बजे बंद किया, ठीक है। अब यहां से यदि हम देखते हैं, ठीक है, तो चलो दस से चार, छह घंटे हुए क्या? तो बताइए टोटल छह घंटे में टैंक भर रहा है कि नहीं भर रहा है, सुबह दस शाम के चार। अच्छा कौन पूरे छह घंटे काम किया, बी पूरे छह घंटे काम किया क्या? तो बी से पूछो भैया भी तूने कितना काम किया, तो efficiency of B into time of B. देखो इतना लिखने की जरूरत नहीं पड़ती, ये सब ओरली होता है यार, है ना, ठीक है। बी ने छः घंटे, तो छः पंजे तीस लीटर, तीस लीटर बचा, तीस लीटर ए प्लस बी, तो तीस बटा ग्यारह आएगा यहाँ का टाइम, है ना। ऐसे करके बड़ा इजी वे में आ जाता है, है ना, ठीक है। चलो मैं बताता हूँ, देखिए ना, एफिशिएंसी ऑफ बी की एफिशिएंसी कितनी है, पाँच, और बी का टाइम कितना है, छः घंटा, है ना। छः पंजे कितना है, तीस, ठीक है। मतलब तीस लीटर काम बी ने किया, तो सीधी सी बात है ए ने भी बाकी का तीस लीटर बचा होगा। साठ में से तीस लीटर यहाँ से वहाँ तक पूरा छः घंटा ले लिया हमने बी का, है ना। मतलब यहाँ से यहाँ तक का काम टोटल तीस लीटर बी ने किया, मतलब यहाँ से यहाँ तक में ए ने कितना काम किया है, तीस लीटर। ए का काम कितना बचा, तीस लीटर। तो इस बहाने ए का समय निकाल लें हम, तो समय ऑफ ए बराबर work of A upon efficiency of A. Clear. तो चलो ए का वर्क कितना है, तीस लीटर, ठीक है, और एफिशिएंसी कितनी है ए की, छः। तो बताइए पाँच, पाँच घंटे आएगा क्या ये, तीस बटा छः यानी कि पाँच घंटे। क्लियर है इतनी बात सभी को, ठीक है। तो ध्यान दो सभी लोग, है ना, कितना आएगा ये, पाँच घंटे, ठीक है। तो मतलब ये पाँच घंटे का अंतराल है, इतना समझ में आया। तो दस में पाँच जोड़ो तो कितने बज जाएंगे, दोपहर के तीन, यानी कि एक को कितने बजे बंद किया जाए, तीन बजे। आया क्या समझ में, तीन बजे, है ना। बड़ा इजी सा क्वेश्चन है, है ना, ठीक है, सरल सा सवाल है। चलो आगे चलते हैं नेक्स्ट पर, है ना, ठीक है। चलो ए और बी क्रमशः बीस और चौबीस घंटे में भर सकते हैं। ये देखो सेम सवाल है, बिल्कुल सेम सवाल है, है ना, ठीक है, कोई चेंज नहीं इसमें, है ना, बिल्कुल सेम है, बिल्कुल सेम क्वेश्चन। एक बार पढ़ लीजिए इसको।
दो नल ए तथा बी एक टंकी क्रमशः 20 और 24 घंटे में भर सकते थे, दोनों नल को 5 बजे सुबह खोला जाए। दो नल ए तथा बी 20 और 24 घंटे में भर सकते हैं, 20 घंटे और 24 घंटे में भर सकते हैं ना, ठीक है। तो 120, तो 20 छंग 120 और 24 पंजे 120 है ना। चलो दोनों नलों को सुबह 5 बजे खोल दिया जाए, दोनों नलों को सुबह 5 बजे खोला जा रहा है, ठीक है ना, यानी कि 5 ए एम। दोनों नलों को सुबह 5 बजे खोल दिया जाए तो ठीक शाम 5 बजे भरने का टारगेट है, यानी कि 5 पी एम। तो आप ही सोचिए, देखिए 12 घंटे का इंटरवल है कि नहीं है, इंटरवल कितने टाइम का है, 12 घंटे का, क्लियर, ठीक है, है ना। अब नल ए को कितने बजे बंद कर देना चाहिए ना, नल ए को बीच में कितने बजे बंद कर देना चाहिए, तो दोनों ने मिलकर काम चालू किया, ठीक है, और नल ए को कितने बजे बंद कर देना चाहिए, ठीक है, तो ए को बंद किया तो कौन बचा, बी, क्लियर, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे क्या है कहानी, कौन पूरे 12 घंटे काम किया, बी, तो चलो वर्क ऑफ बी निकाल लेते हैं ना। तो work of B, efficiency of B into time of B, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ से क्या है कहानी, work of B is equal to efficiency of B into time of B. चलो तो बी की एफिशिएंसी कितनी है, 5, और टाइम कितना है बी का, 12 घंटे। तो बताइए 60 लीटर काम किया क्या बी ने, तो बी ने 120 में 60 लीटर गया तो ए का काम भी 60 लीटर बचा। पिछले क्वेश्चन जैसा क्वेश्चन है, वैसे आपके लिए छोड़ना चाहिए था मुझे इसे। तो ए का काम है 60 लीटर, तो ए ने यहाँ से यहाँ तक में काम किया। चलो तो समय ऑफ ए निकाल लेते हैं, कार्य ऑफ ए अपॉन क्षमता ऑफ ए। तो चलो ए का कार्य कितना है, 60 लीटर, और क्षमता कितनी है ए की, 6। तो बताइए 10 घंटे आएगा क्या ये, तो 5 बजे में 10 घंटे जोड़ो तो दोपहर के 3 बजेंगे क्या यहाँ पे, कितने बजेंगे, 3, क्लियर। तो कितने बजे ए को बंद किया, 3 बजे, 3 पी एम। आया क्या समझ में सभी को, क्लियर है क्वेश्चन सभी को, है ना। हाँ देखिए अभी है ना सभी लोग, ठीक है। नेक्स्ट वाले पर चलते हैं, अगला सवाल है ना, नेक्स्ट क्वेश्चन। एक पाइप किसी टंकी को 20 दिन में भर सकता है और दूसरा 25 दिन में खाली कर सकता है। यदि ये एक दिन छोड़कर एक दिन कार्य चलाए जाएं तो टैंक कितनी देर में भर जाएगा। अच्छा ओके, एक मिनट, 30 दिन में भर सकता तो दूसरा पाइप 40 दिन में खाली कर सकता, अगर इनको एक दिन छोड़ के एक दिन चलाया जाए तो टैंक कितने दिन में भर जाएगा। ओके 8, ये भी ऐसा ही है, 9, ये भी ऐसा ही है, 10, दस अलग है, ग्यारह अलग है, बारह अलग है, तेरह अलग है, चौदह अलग है, पंद्रह अलग है, ठीक है, ओके। चलो पहले दसवां कर लेते हैं ना, उन तीन चार क्वेश्चन को छोड़िए, उनको लास्ट में करवाता हूँ ना, मतलब दो तीन सवाल करने के बाद। दो पाइप किसी टैंक को साढ़े सैंतीस मिनट और पैंतालीस मिनट में भरते हैं, है ना। दो पाइप ए और बी मान लेते हैं, किसी टैंक को साढ़े सैंतीस मिनट और पैंतालीस मिनट, है ना, तो दूसरे का पैंतालीस मिनट है, पहले का साढ़े सैंतीस है। अच्छा, साढ़े सैंतीस को आप पचहत्तर बटा दो लिख सकते हो क्या? पचहत्तर बटा दो मिनट, क्लियर, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर क्या है कहानी, दोनों को एक साथ खोल दिया जाता है, कुछ मिनट बाद बी को बंद कर दिया जाए, है ना। दोनों को एक साथ खोला जाता है, पिचहत्तर बाई दो और पैंतालीस, है ना, पिचहत्तर बाई दो और पैंतालीस का एलसीएम क्या है, दो सौ पच्चीस हुआ क्या? पिचहत्तर बाई दो और पैंतालीस का एलसीएम क्या आएगा, दो सौ पच्चीस आएगा क्या? अच्छा, जब भी एलसीएम लेना हो दो को छोड़ दो आप, पिचहत्तर और पच्चीस का केवल ले लो चलेगा, कितना आएगा, दो सौ पच्चीस, ठीक है, क्लियर। अब पैंतालीस पंजे दो सौ पच्चीस है ना, पैंतालीस पंजे दो सौ पच्चीस, ठीक है। और पिचहत्तर बटा दो में किसका गुणा होगा यहाँ पे, ठीक है, तो ये होगा इंटू छः का रिलेशन है, मतलब समझना बात को, है ना। गुणा करते समय पूरा पचहत्तर बाई दो लेंगे, एलसीएम लेते समय केवल पचहत्तर को आप ले लो कहानी में, बट मल्टीप्लाई करते समय सेवेंटी फाइव बाई टू में मल्टीप्लाई हो ताकि दो सौ पच्चीस आए। तो कहानी क्या है कि सेवेंटी फाइव बाई टू में किसका मल्टीप्लाई करें कि दो सौ पच्चीस आ जाए, क्लियर। तो x मान लो यहाँ पर, x मान लो, ठीक है, तो x का वैल्यू निकाल लेते हैं। पचहत्तर से दो सौ पच्चीस तीन बार जाएगा और दो तिया छः, तो बताइए x का वैल्यू छः आ रहा है क्या, कितना आ रहा है, छः, क्लियर। पचहत्तर से तीन बार, ठीक है, और दो तिया छः, तो x बराबर कितना आएगा, छः, ठीक है, है ना। तो आ जाएगा छः, कैसे लिखा मैंने, क्लियर, समझ में आया, ध्यान देना इस चीज़ का, है ना सभी लोग, ठीक है। एलसीएम लेते समय सिर्फ ऊपर वाला ले ले चलेगा, लेकिन मल्टीप्लाई करते समय पूरा लेंगे आप, ठीक है। अब यहाँ से यदि हम देखते हैं, है ना, कैसे भरवाना है, दोनों को एक साथ खोल दिया जाए, कुछ मिनट बाद बी को बंद, दोनों को एक साथ खोला है ना, तो दोनों को एक साथ हमने ओपन किया, ठीक है, दोनों को हमने एक साथ ओपन किया, और कुछ मिनट बाद किसको बंद किया हमने, बी को बंद किया। कुछ मिनट बाद हमने किसको बंद किया, बी को, है ना, ठीक है, बी को बंद किया। तो obviously remaining work will be done by A, ठीक है, है ना। बी को कितने मिनट बाद बंद किया जाए, ठीक है, बी को बंद कर दिया, इससे टैंक आधे घंटे में भर गया। हाँ, दोनों को एक साथ खोला जाता है, कुछ मिनट बाद बी को बंद कर दिया जाए जिससे टैंक आधे घंटे में भर जाए, यानी कि पूरे टैंक भरने का टोटल टाइम टेकन कितना है, आधा घंटा, यानी कि 30 मिनट में टोटल टैंक भर जाने का शुरू से आखिरी तक का टारगेट दिया है क्वेश्चन ने हमें, ठीक है। चलो वही कहानी यार, कौन है जो पूरे 30 मिनट काम किया, ए। तो ए से पूछे भैया ए तूने कितना काम किया, तो work is equal to efficiency into time, clear. तो चलो एफिशिएंसी ऑफ ए कितनी है, 6, और टाइम कितना है 30, तो बताइए 180 लीटर आएगा क्या? तो 225 में से 180 लीटर वर्क ए ने कर दिया। तो चलो बी का वर्क कितना बचा, 45 बचा क्या? बी का वर्क कितना बचा, 45 लीटर है ना। तो चलो यहाँ से यहाँ तक मैं बी का वर्क निक-, बी का समय निकाल लेते इस बहाने। तो time is equal to work of B upon efficiency of B. तो चलो बी का वर्क कितना है, 45 लीटर, और एफिशिएंसी कितनी है बी की, 5। तो बताइए 9 मिनट आएगा क्या? तो 9 मिनट बाद बी को बंद किया, क्लियर। कितने मिनट बाद? तो कुछ मिनट बाद। तो बी को कितने मिनट बाद बंद किया? तो 9 मिनट्स, 9 मिनट्स आया क्या समझ में सभी को, है ना? तो बी को जो है हमने 9 मिनट बाद बंद किया, क्लियर है इतनी बात सभी को, है ना? ठीक है, चलो और आगे चलते हैं ना। 9 मिनट बाद बंद किया, ठीक है ना। चलो आया समझ में क्वेश्चन, रिपीट करके देखो इसको, है ना। नेक्स्ट वाले पर चलते हैं, ठीक है। ए किसी टैंक को 3 घंटे में भरता है, बी 4 घंटे में भरता है, सी 1 घंटे में खाली करता है। ए को शाम 3 बजे, बी को शाम 4 बजे तथा सी को शाम 5 बजे खोला गया तो टैंक कितने बजे खाली हो जाएगा? ए किसी टैंक को 3 घंटे में भरता है, ए किसी टैंक को 3 घंटे में भरता है, बी 4 घंटे में भरता है, है ना, 4 घंटे में, और सी 1 घंटे में खाली करता है ना। हाँ, सी क्या करता है, 1 घंटे में खाली करता है ना, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर क्या है कहानी, सुनिए। 3 4 और 1 का एलसीएम क्या आएगा, 12, 12 लीटर का हम टैंक मान लेते हैं, 3 4 ज़ा 12, ये भर रहा है, भर रहा है, खाली कर रहा है, ध्यान रखना नेगेटिव वर्किंग है, ठीक है। भर रहा है तो पॉजिटिव, 4 3 ज़ा 12, ये भी भर रहा है तो पॉजिटिव, 1 12 ज़ा 12 तो माइनस ट्वेल्व नेगेटिव, खाली कर रहा है ना, ठीक है। अब समझना अच्छा क्वेश्चन है, ठीक है। 1 इंटू ट्वेल्व में 12 आएगा ना, ठीक है। अब ए को शाम 3 बजे, बी को शाम 4 बजे तथा सी को शाम 5 बजे खोला गया। ए को शाम 3 बजे, बी को शाम 4 बजे तथा सी को शाम 5 बजे खोला गया है ना। तब देखो यहाँ पर ए को 3 बजे खोला गया है ना, ए को शाम 3 बजे, ए को शाम तीन बजे खोला गया, ठीक है। बी को शाम चार बजे खोला गया, यहाँ ए को खोला यानी कि ए का काम स्टार्ट हो गया, क्लियर है ना। और बी को कितने बजे खोला? शाम चार बजे, चार बजे खोला बी को, ठीक है। तो यहाँ बी का काम चालू हो गया है ना। तथा सी को शाम पाँच बजे खोला, बी को खोला, तो ए था तो यहाँ ए प्लस बी हो गए। तथा सी को शाम पाँच बजे खोला है ना, सी को खोला शाम पाँच बजे, पाँच बजे खोला सी को, तो यहाँ ए बी सी तीनों हो गए, ठीक है। चलो अब हमसे क्या बोला, तो टैंक कितने बजे खाली, अच्छा खाली कितने बजे हो जाएगा ये बताना है हमें, है ना, ठीक है। टैंक कितने बजे खाली हो जाएगा, ठीक है, है ना। अब सुनो मेरी बात ध्यान से, चलो जैसा बोला वैसा फॉलो करते देखेंगे, जब टैंक खाली हो जाएगा वो टाइम हमें बताना है तो बता देंगे, कोई इश्यू नहीं है ना, ठीक है। तो चलिए देखिए अभी सभी लोग, है ना, ध्यान से, ठीक है। ए को खोला कितनी बजे? तीन बजे, है ना, ठीक है। ए को खोला तीन बजे, तीन बजे खोला मतलब तीन से चार में एक घंटा ए अकेला काम किया, एक घंटा ए अकेला काम किया ना, तो एक घंटे में ए कितना पानी डालेगा टैंक में? चार लीटर। कितना डालेगा? चार लीटर, एक घंटे में चार लीटर। ये एफिशिएंसी मतलब एक घंटे का ही काम है ना, या फिर वर्क निकाल लो, एक घंटे का काम निकालना है ना, ए का वर्क निकालना है यहाँ का, तो efficiency of A into time of A. तो ए की एफिशिएंसी चार है और समय एक ही घंटा ना, तो चार एकम चार लीटर आएगा कि नहीं आएगा, ऐसे कर लो यार। तो एफिशिएंसी मतलब एक घंटे का ही काम होता है ना वो तो, ठीक है। चलो अब यहाँ चार से पाँच, ये भी फिर से एक घंटा है, है ना, ये एक घंटा, ये भी एक घंटा है। एक घंटे में ए और बी दोनों मिलकर कितना काम करेंगे? सात लीटर। ये निकाल लो यहाँ से, ऐसे निकाल लो। वर्क ऑफ, ये सब ओरली होता है ना। Work of A plus B तो एफिशिएंसी भी ए प्लस बी, टाइम भी ए प्लस बी, तो ए प्लस बी की एफिशिएंसी चार प्लस तीन सात इंटू टाइम एक घंटा सात एकम सात लीटर, क्लियर। अब सात और चार मतलब समझो यहाँ तक का टैंक में कितना पानी भर चुका है? ग्यारह लीटर। दो घंटों में चार और सात ग्यारह लीटर टैंक में पानी है कि नहीं? अब टैंक तो बारह लीटर का है, टैंक की क्षमता है बारह लीटर, लेकिन बारह लीटर के टैंक में पानी कितना भर गया अभी तक? ग्यारह लीटर। बिल्कुल प्रैक्टिकल हो जाओ, है ना। टैंक में कितना पानी भरा हुआ है अभी? ग्यारह लीटर। क्लियर इतनी बात, ठीक है, है ना। तो टैंक में पानी भरा है ग्यारह लीटर, क्लियर, ठीक है। अब देखिए यहां पर क्या है कहानी, ग्यारह लीटर पानी है टैंक में। अब तीनों एक साथ काम करेंगे, जब तीनों एक साथ काम करते हैं तो क्षमता के बारे में समझो थोड़ा सा। प्लस चार, चार की एफिशिएंसी है, प्लस तीन और ये माइनस बारह, मतलब जब तीनों मिलकर काम करते हैं तो नेट एफिशिएंसी क्या आ रही है, माइनस पाँच, है ना। जब तीनों मिलकर काम करते हैं तो नेट एफिशिएंसी क्या आ रही है, माइनस का पाँच। आता है क्या समझ में, क्लियर है ना। जब तीनों मिलकर काम करते हैं तो नेट एफिशिएंसी आती है माइनस का पाँच, ठीक है। तब यहां से यदि हम देखते हैं तो ध्यान देना सभी लोग, है ना, नेट एफिशिएंसी माइनस का पाँच है, तो इसका मतलब क्या कि अब टैंक में पानी बढ़ेगा नहीं, टैंक में पानी घटेगा। माइनस पाँच की एफिशिएंसी, इसका मतलब क्या कि टैंक में पानी बढ़ेगा नहीं, टैंक में पानी क्या होगा, घटेगा। क्लियर, ठीक है। तो अब घटेगा तो ध्यान दीजिए, तो कितने टाइम में पूरा टैंक, मतलब आप समझो अभी तक ग्यारह लीटर भरा, अभी पानी ऐसे ऐसे करके भर रहा था, अब घटना चालू होगा, यहां से पानी का लेवल गिरेगा क्योंकि निकलना चालू होगा ना पानी। और प्रति घंटा एफिशिएंसी क्या बनेगी, तीनों का मिला के माइनस पाँच, यानी कि हर घंटे पाँच निकलेगा। अब एक घंटे में पाँच लीटर निकलेगा पानी, ऐसा पता चला, और ग्यारह लीटर है टोटल, तो पाँच पाँच करके दो घंटे में दस लीटर निकल जाएगा, तो दो घंटे बाद एक लीटर रह जाएगा केवल ग्यारह में से। क्लियर? तो समझो, तो चलो कितने टाइम में खाली, तो टाइम ऑफ खाली, खाली करने के लिए वर्क कितना करना है और समय कितना लगे, सॉरी वर्क अपॉन एफिशिएंसी, ठीक है। तो खाली करने के लिए कितना वर्क खाली करना है आपको, ग्यारह लीटर खाली करना है, और ग्यारह लीटर के लिए एफिशिएंसी क्या है, माइनस पाँच, यानी कि पाँच, वो माइनस सिर्फ ये बता रहा है कि निकल रहा है पानी। तो ग्यारह बटा पाँच करोगे तो दो से ही एक बटा पाँच आएगा, मतलब पाँच बजे के बाद दो से ही एक बटा पाँच घंटे में ग्यारह लीटर खाली होगा। अब दो से ही एक बटा पाँच मतलब क्या, दो घंटे पूरे, समझो दो से एक बटा पाँच मतलब दो घंटे पूरे, ठीक है, और एक बटा पाँच यानी कि होता है बारह मिनट, कितना होता है, बारह मिनट, क्लियर। दो घंटे पूरे और एक बटा पाँच घंटा यानी कि साठ इंटू एक बटा पाँच यानी कि बारह मिनट, क्लियर। तो दो घंटे और बारह मिनट, तो पाँच बजे में हम दो घंटा और बारह मिनट जोड़ देते हैं, क्लियर। तो सात बज के बारह मिनट पे खाली होगा टैंक, बारह पी एम शाम में ना, ठीक, फाइव पी एम था ना, तो शाम में सात बारह पी एम पर टैंक खाली होगा। समझ में आई क्या बात सभी को? देखो जो जो हो रहा है वो करते जाओ। एक घंटे में कितना पानी डाला इसने, चार की चाल से चार लीटर, एक घंटे में दोनों मिलकर कितना डाला, सात लीटर। ये सब ओरली होता है, ड्रामा करने की जरूरत नहीं पड़ती। ग्यारह लीटर आ गया। अब हम देख रहे हैं तीनों की क्षमता मिला के टैंक में पानी बढ़ेगा नहीं घटेगा, और माइनस पाँच हर घंटे घटेगा, तो ग्यारह में से हर घंटे माइनस पाँच घटेगा, तो दो घंटे में यानी कि सात बजे तक टैंक में एक ही लीटर पानी रहेगा, और एक लीटर और खाली करने में सात बजे के बाद बारह मिनट और लगेंगे उसको। तो इतना दिमाग हमें नहीं लड़ाना, हम फॉर्मूला लगाएंगे कि कितना टाइम खाली होने में लगेगा। टाइम खाली ग्यारह लीटर पाँच की चाल से, तो दो से एक बटा पाँच घंटा यानी कि दो घंटा बारह मिनट। एक बटा पाँच घंटा कितना होता है, बारह मिनट। कैसे, घंटे को मिनट में कैसे बदलना है, इंटू क्या कर लो साठ, तो घंटा आपका मिनट में बदल जाएगा, है ना। तो बारह मिनट, क्लियर। तो सात बज के बारह पी एम पर टैंक खाली हो जाएगा। बोलो आती है क्या बात समझ में?
क्लियर है इतनी बात सभी को, है ना? चलो नेक्स्ट वाले पर चलते हैं, अगले सवाल पर, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन था, बारह नंबर है ना, तेरह चौदह पंद्रह, पंद्रह सवाल है टोटल। चलो बारह पर आते हैं। एक लड़का तथा लड़की मिलकर किसी होज को पानी से भरते हैं। लड़का प्रत्येक तीन मिनट में चार लीटर पानी उड़ेलता तथा लड़की प्रत्येक चार मिनट में तीन लीटर पानी होज में उड़ेलती है। एक लड़का तथा लड़की मिलकर किसी होज को पानी से भरते हैं, है ना, ठीक है। लड़का तथा लड़की मिलकर, अब समझना ये सवाल थोड़ा सा प्रैक्टिकल सवाल है, बेसिक सा सवाल है, ऐसी कोई मेथड इसमें नहीं लगने वाली है ना, तो ध्यान दीजिए सभी लोग। एक लड़का तथा लड़की मिलकर किसी होज को पानी से भरते हैं, ठीक है, लड़का और लड़की, है ना, लड़का और लड़की मिलकर किसी होज को पानी से, लड़का प्रत्येक तीन मिनट में चार लीटर पानी डालता है। लड़के की क्या कहानी है? लड़के की कहानी है कि हर तीन मिनट में कितना पानी डालेगा वो, चार लीटर, है ना, हर तीन मिनट में चार लीटर पानी डालता है। और लड़की प्रत्येक चार मिनट में तीन लीटर, लड़की प्रत्येक चार मिनट में कितना पानी डालती है, तीन लीटर। क्लियर। होज में सौ लीटर पानी भरने में कितना समय लगेगा, कितना, सौ लीटर पानी भरने में कितना समय लगेगा। तब सुनिए मेरी बात ध्यान से, सौ लीटर पानी भरने में कितना समय लगेगा ये हमें ध्यान देना है, ठीक है, है ना। तो सौ लीटर पानी भरने में कितना समय लगेगा, तब सुनिए मेरी बात ध्यान से बिल्कुल, है ना। अब बड़ा कंफ्यूजन सा हो गया यार कि मतलब कैसे निकालें, क्या करें, है ना, कि सौ लीटर पानी भरने में कितना समय लगेगा, ठीक है। तब देखिए यहाँ पे तीन मिनट और चार मिनट, क्लियर। तो ऐसा पता करो, टाइम कॉमन करना पड़ेगा, टाइम कि यार पांच मिनट में दोनों मिलकर कितना डाल देंगे, एक काम करते हैं, या फिर दस मिनट में दोनों मिलकर कितना डाल देंगे, फिर उसके हिसाब से हम हिसाब लगा लेंगे कितने मिनट में उतना पूरा हो जाएगा। तो एक कॉमन टाइम होना चाहिए ना, दोनों का कॉमन टाइम। तो तीन और चार दोनों के लिए बारह बारह मिनट बना लूँ, एलसीएम लो तीन और चार का तो बारह, तीन और चार दो बारह, तो एक इन दोनों को बराबर में एक दूसरे का मल्टीप्लाई एक दूसरे में कर लो आप, तो ऐसा ध्यान रख लो। तो इधर इंटू चार कर लो, इधर इंटू तीन कर लो, है ना। तो तीन चौक बारह मिनट, चार तिया बारह मिनट हो गया बारह बारह। टाइम चार गुना करोगे तो पानी भी चार गुना डाल देंगे, टाइम तीन गुना करोगे तो पानी भी तीन गुना डाल देंगे। तो अब देखो बारह बारह मिनट, यानी कि हमें क्या पता चला कि बारह मिनट में दोनों मिलकर पच्चीस लीटर पानी डाला क्या, ये सोलह हो गया और ये कितना हो गया नौ। तो बताइए बारह मिनट में दोनों ने मिलकर पच्चीस लीटर पानी डाला कि नहीं डाला? ये भी बारह मिनट, ये भी बारह मिनट, बारह बारह चौबीस मत कर देना। मतलब ये ऐसी कहानी है कि ठीक बारह बजे दोनों ने मिलकर पानी डालना चालू किया, वो अलग डाल रहा, वो अलग डाल रहा, ठीक बारह बजे दोनों एक साथ काम कर रहे हैं। तो बारह मिनट में बारह बज के बारह मिनट में। तो उसी बारह मिनट लड़के ने भी काम किया, उसी बारह मिनट लड़की ने भी। तो घड़ी के हिसाब से तो बारह मिनट ही खर्च हुआ ना। तो उस बारह मिनट में दोनों ने मिलके बारह मिनट, उसी बारह मिनट में बारह बजे से बारह बज के बारह मिनट तक लड़के ने सोलह डाला और लड़की ने नौ डाला, टोटल पच्चीस लीटर पानी भरा उसी बारह मिनट में। तो घड़ी के हिसाब से तो बारह मिनट ही खर्च हुए ना। तो मैं ये बोल रहा हूँ बारह बारह चौबीस मत करना, बारह मिनट में पच्चीस लीटर डाला, क्लियर। तो पच्चीस लीटर बारह मिनट में, तो सौ लीटर कितने टाइम में, तो कर ले चार गुना। सौ लीटर करने के लिए अड़तालीस मिनट लगेंगे क्या? तो चलिए सौ लीटर पानी डालने के लिए कितने मिनट लगेंगे? अड़तालीस मिनट। क्लियर, इतनी बात है ना। कितने मिनट लगेंगे? अड़तालीस मिनट। क्लियर है इतनी बात सभी को? ठीक है, है ना? आया समझ में सवाल? चलो नेक्स्ट पर चलते, अगले पर चलते, है ना? ठीक है, नेक्स्ट वाला क्वेश्चन। एक मिनट रुकना सभी लोग, है ना? एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड बस, है ना? चलो देखो, एक सेकंड रुकना यार, बोर्ड चलते चलते काम करना बंद कर देता है ना, इसलिए तकलीफ आ जाती है। हाँ चलिए देख लेते हैं ना। हाँ देखिए तेरह नंबर का सवाल है ना, सवाल नंबर थर्टीन, ठीक है। छः घंटे प्रतिदिन कार्य करके बारह पंप एक पूरे जलाशय को पंद्रह दिन में खाली कर सकते हैं। अरे वैसा सवाल है, वो था ना हमारा एफिशिएंसी इनटू टाइम। एक मिनट रुकिए, है ना। हाँ देखिए, छः घंटे प्रतिदिन कार्य करके बारह पंप एक पूरे जलाशय को पंद्रह दिन में खाली कर सकते हैं ना। तो देखिए एफिशिएंसी इनटू time है ना, और efficiency into time, result is work, work तो वर्क से वर्क बराबर कर रहा हूं मैं, है ना। तो बारह पंप काम करने वाले लोग कितने, बारह पंप, याद आया आपको, हमने ऐसे क्वेश्चन किए थे ना time and work. बारह पंप पंद्रह दिन में खाली करते, कितने दिन में, पंद्रह दिन में, नौ छः घंटा प्रतिदिन करके पंद्रह दिन, यानी कि टोटल नब्बे घंटे हो गया क्या, छः छः घंटा पंद्रह बार, यानी कि टोटल टाइम नब्बे घंटे है ना। तो ऐसे कितने पंप मान लेते हैं, एक्स पंप है ना, एक्स पंप नौ घंटा प्रतिदिन काम करके उसी जलाशय को बारह दिन में खाली करते हैं, है ना, बारह दिन में खाली कर सकेंगे, ठीक है। चलो अब देखो कैंसिल, ये पंप से पंप कैंसिल, ठीक है, ये बारह से न्यूमेरिकल वैल्यू बारह भी कैंसिल, ठीक है। उसके बाद तीन तिया नौ और तीन पंजे पंद्रह, तीन दूनी छः, तो पाँच दूनी दस, तो बताइए एक्स का वैल्यू दस आ जाएगा क्या? क्लियर है इतनी बात सभी को, है ना, तो दस क्लियर, ठीक है। चलो नेक्स्ट वाले पर चलते हैं अभी, अगले सवाल पर, है ना। चौदह नंबर का क्वेश्चन, फिर पंद्रह है ना, चौदह भी वैसा ही कुछ है। नो नल पानी के एक टैंक को बीस मिनट में भर सकते हैं ना, नो नल, ठीक है, नो नल पानी के एक टैंक को बीस मिनट में भर सकते हैं, ठीक है, है ना। पंद्रह मिनट में टैंक को भरने के लिए समान क्षमता वाले कितने नल, तो एक्स नल, और कितने मिनट में भरना है, पंद्रह मिनट में भरना है, ठीक है, है ना, पंद्रह मिनट है ना, पंद्रह मिनट, ठीक है। तो चलो देखो अभी ये नल से नल कैंसिल है ना, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, तीन तिया नौ, तो बताइए एक्स बराबर बारह आएगा क्या? क्लियर इतनी बात है ना, तो कितना आएगा बारह, ठीक है। चलो और आगे चलते हैं ना, ठीक है, नेक्स्ट पर क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आ जाते हैं, पंद्रह नंबर का सवाल, ठीक है। समान क्षमता वाले बारह नल पानी के एक टैंक को बीस मिनट में भर सकते हैं ना, समान क्षमता वाले बारह नल, बारह नल पानी के एक टैंक को, वही एफिशिएंसी इनटू टाइम है ना, बीस मिनट में भरते हैं। तो पाँच मिनट में टैंक को भरने के लिए समान क्षमता वाले कितने नलों की आवश्यकता होगी, तो कितने नलों की आवश्यकता होगी टैंक को कितने मिनट में, पाँच मिनट में भरने के लिए, ठीक है। तब देखो ये नल से नल कैंसिल, पाँच चौक बीस, तो x बराबर कितना आएगा अड़तालीस, क्लियर। तो x का वैल्यू आएगा अड़तालीस, है ना, ठीक है, x का वैल्यू अड़तालीस।
एक और क्वेश्चन है क्या आगे? नहीं, बस हो गया। अच्छा, इसके बाद कौन कौन से क्वेश्चन बच गए इसमें हमारे? यस, ये तीन क्वेश्चन ना, छः, सात और आठ। तो इन तीन क्वेश्चंस को छठा क्वेश्चन ट्राई कर सकते हैं क्या इसको हम? एक पाइप किसी टंकी को बारह दिन में भर सकता है और दूसरा पाइप बीस दिन में खाली, एक दिन छोड़ के एक दिन चलाए जाते तो टैंक कितनी देर में भर जाएगा? एक दिन छोड़कर एक दिन चलाए जा रहे हैं तो टैंक कितनी देर में भर जाएगा, है ना? एक दिन छोड़कर एक दिन चलाए जा रहे हैं तो टैंक को भरने में कितने दिन लगेंगे, ये हमें निकालना है, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर कहानी क्या है, सुनिएगा ठीक से, है ना। इतनी सरल सी बात है कि एक पाइप किसी टैंक को बारह दिन में भर रहा है और दूसरा पाइप उसी टैंक को बीस दिन में खाली कर रहा है। अच्छा, इसको एक बार ना खुद से ट्राई करना है ना, एक बार खुद से ट्राई करना, फिर इस क्वेश्चन को हम नेक्स्ट वाली क्लास में करते हैं, ठीक है। तो चलो आज की क्लास हम यहीं पर एंड करते हैं, है ना, ठीक है। नेक्स्ट वाली क्लास में हम फिर से मिलेंगे, ओके। तो तब तक के लिए इस वीडियो को रिपीट कर करके देखना है, time and work जैसा ही टॉपिक है, बिल्कुल कोई ज़्यादा चेंजेस नहीं है, है ना। सो तब तक के लिए ओके, थैंक यू, मिलते हैं, all the best, thank you.